हेलो एंड welcome student तो फाइनली आपके लिए एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट जो आपका R U H S B S C nursing प्रवेश परीक्षा था, उसका रिजल्ट डेट की यहाँ पर घोषणा हो चुकी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट रिजल्ट डेट की भी यहाँ पर घोषणा हो चुकी है और साथ साथ ही आपके आंसर की की, की, की भी यहाँ पर घोषणा हो चुकी है और आपके पेपर सॉल्यूशन कब आएगा ये भी अपडेट आ चुकी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट ये अभी अभी अपडेट जारी हुई है, आपके रिजल्ट डेट की है वो अपडेट आ चुकी है। सबसे पहले आपके आपको आंसर की के बारे में बताते हैं, आंसर की कब आएगी। आंसर की या तो आज शाम तक आपकी आंसर की है वो आ जाएगी स्टूडेंट, या फिर कल कल आपके आंसर की आर यू एच एस है वो अपडेट कर देगा। ये बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, जबकि जबकि पेपर पेपर है वो आंसर की के साथ यहाँ पर रिलीज करे किया जाएगा। जो पेपर है आपका आर यू एच एस का उसके साथ आंसर की भी रिलीज की जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर ये तो हो गया और साथ ही आपको काउंसलिंग का मैंने बता दिया, रिजल्ट डेट भी यहाँ पर घोषित हो चुका है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट अभी अभी एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है जो आपका अखबार है दैनिक भास्कर, उसमें तो रिजल्ट डेट की बात करें तो आपका रिजल्ट आएगा इकतीस दिसंबर को यहाँ पर घोषित हो चुका है। आपका रिजल्ट है वो इकतीस दिसंबर को यहाँ पर आर यू एच एस पर अपलोड कर दिया जाएगा। ये अभी अभी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। जो आपके डॉक्टर मनोज शर्मा है वो अब एग्जाम काउंसिल उन्होंने बताया कि आपका रिजल्ट डेट है वो इकतीस दिसंबर को जारी कर दिया जाएगा, जो बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा मंगलवार को आयोजित की गई थी। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि गवर्नमेंट कॉलेज कितनी ऐड हुई है वह कितनी सीटों पर ऐड हुई है, बहुत ही अधिक चर्चा उन्होंने की है। तो ये पूरी अपडेट है जो आज के अखबार दैनिक भास्कर में आई हुई है। तो चलिए आपको पूरी रीड आउट करवा देते हैं कौन कौन सी न्यूज़ आई है। सो स्टूडेंट ये अपडेट निकल कर आ रही है, आप देख सकते हो यह आज का अखबार है दैनिक भास्कर। यहाँ पर देखिए 28 जनवरी 2022, तो यहाँ पर देखिए रिजल्ट की अपडेट यहाँ पर आ चुकी है। स्टूडेंट बहुत ही अपडेट आई है। यहाँ पर देखिए आपके आंसर की के बारे में बताया गया, साथ ही आपके यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में बताया गया, जो नई गवर्नमेंट कॉलेज हुई है उनमें कितनी सीटें ऐड की गई है। तो यहाँ पर देखिए हाईलाइट किया हुआ है बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस का रिजल्ट इकतीस को जारी होगा। तो स्टूडेंट ये बड़ी अपडेट आ रही है। काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर रिजल्ट कब जारी होगा, तो यहाँ पर आपको डेट शीट जारी कर दी गई है। स्टूडेंट ये ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं, यहाँ पर देखिए आज के अखबार दैनिक भास्कर में जारी की गई है। आपका रिजल्ट है वो इकतीस दिसंबर को जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो केवल दो दिन बचे हुए हैं बीच में यहाँ पर यहाँ पर और आपके जो आंसर की आंसर की के साथ ही आपका पेपर भी रोल आउट कर दिया जाएगा। तो स्टूडेंट आपका पेपर है वो आज शाम या फिर कल तक मैंने बता दिया कि आपका पेपर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या बताया डॉक्टर मनोज सैनी ने, पूरी अपडेट यहाँ पर हमारे पास आ चुकी है स्टूडेंट। तो चलिए यहाँ पर चेकआउट करते हैं। यहाँ पर Jaipur R U H S में बीएससी नर्सिंग टेस्ट का परिणाम इकतीस जनवरी को जारी होगा। तो यहाँ पर ये एक बड़ी अपडेट आई है। साथ ही उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में भी यहाँ पर बताया। तो चलिए चेकआउट कर लेते हैं क्या बताया। बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा के कन्वीनर डॉक्टर मनोज सैनी है, बीएससी नर्सिंग परीक्षा के कन्वीनर मनोज कुमार शर्मा ने बताया कि 2021-22 में प्रवेश के लिए मंगलवार को परीक्षा आयोजित की गई थी।
यहाँ पर देखिए राजमेस की ओर से संचालित सीकर, बाड़मेर, भरतपुर, भीलवाड़ा, धौलपुर, पाली और करौली, ये यानी कि कितनी हो गई, ये लगभग सात कॉलेज हो गई जो अभी नई ऐड हुई है राजस्थान में। और इसमें सीटों के बारे में बताया गया है कि यहाँ पर दो सत्तर दो हज़ार इक्कीस बाईस में हर कॉलेज में साठ सीटें ऐड की जाएगी। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, ये जो सात कॉलेज है इसमें हर सेक्टर में साठ के कॉलेज है जो ऐड की जाएंगी। तो स्टूडेंट मैंने पूरा कॉलेज का लिस्ट बना दिया कि राजस्थान में ऑल कितनी गवर्नमेंट कॉलेज है, वो वीडियो मैंने बना दिया। यदि आपने नहीं देखा तो लिंक तो आप देख सकते हो, चैनल पर अभी हाल ही में बनाया। और साथ ही कुल कितनी सीटें हैं और आपकी कट ऑफ कितनी जाएगी ये भी मैंने बता दिया, कट ऑफ का वीडियो भी वो भी देख लेना। तो यहाँ पर देखिए साठ साठ सीटों पर आपको एडमिशन दिया जाएगा, यहाँ पर यह बताया गया है। तो स्टूडेंट आपके लिए बड़ी अपडेट है, bsc nursing entrance exam का रिजल्ट है वो इकतीस को जारी हो जाएगा। साथ ही आपकी जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो भी जल्दी शीघ्र हो, प्रारंभ हो जाएगी स्टूडेंट। तो यदि आपकी काउंसलिंग की बात करें तो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो फर्स्ट वीक ऑफ काउंसलिंग की प्रक्रिया आपकी कब जारी होगी, तो स्टूडेंट फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। साथ ही मैंने जो डॉक्यूमेंट्स बताए वो रेडी रखना आपकी काउंसलिंग फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में, जबकि रिजल्ट आपका इकतीस तारीख को यहाँ पर जारी हो जाएगा। जबकि आपका एडमिशन की बात करें तो वह लगभग मार्च यानी कि मार्च में आपकी क्लासेज स्टार्ट हो जाएंगे। एक मार्च से पहले आपका पूरा जो है सेशन स्टार्ट हो जाएगा रेगुलर। फरवरी फरवरी महीना काउंसलिंग का रहेगा और जबकि आपका रिजल्ट इकतीस तारीख तक अपलोड कर दिया जाएगा। तो स्टूडेंट ये बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, जो स्टूडेंट नए हैं अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना क्योंकि वहाँ पर भी अपडेट मिलती रहती हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।